जी मैं आपका मेज़बान शहीदुद्दीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ। Super Punjabi Film है, मैं उसके सेट पे मौजूद हूँ। पंजाबी खूबसूरत बोल लेते हैं आप?
ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਬੋਲ ਲੈਣਾ, ਤਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਾਸਟ ਕੀਤਾ।
फिल्म पंजाबी में ही है और अगर कर रही हूँ तो कैसी पंजाबी मैं बोल रही हूँ। वो फिल्म जाके देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि मैं पंजाबी बात कर भी रही हूँ कि नहीं कर रही।
मुझे उम्मीद है कि ये फिल्म हिट होगी। पंजाब की फिल्म इंडस्ट्री रिवाइवल की तरफ आ रही है।
बाजरे दी राखी भी लास्ट फिल्म आपने सैयद नूर के साथ बड़े शौक से बनाई थी। सैयद नूर जो हैं आपके फेवरेट डायरेक्टर थे।
मैंने काफ़ी तजर्बा कर लिया उनके साथ काम करने का, मेरे सितारे उनके साथ नहीं मिले। सर जी टोटल लॉस हुआ है वो तकरीबन सात करोड़ का। साहब को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
जी मैं आपका मेज़बान शहीदुद्दीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ। Super Punjabi Film है जिसके प्रोड्यूसर इफ्तिखार ठाकुर और सफदर मलक हैं। ये एक लाइट सी कॉमेडी फिल्म है, मैं उसके सेट पर मौजूद हूँ। आए फिल्म की हीरोइन saima baloch, मोहसिन रज़ा और दीगर स्टार से इस फिल्म के हवाले से बात करते हैं कि ये कैसी फिल्म है। Super Punjabi Film के आप हीरो हैं मोहसिन, ये बताएं कि ये फिल्म जो है पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की सर्वाइवल रिवाइवल में कितना अपना अहम किरदार अदा करेगी?
देखिए, पहले तो हम इस चीज़ से निकलते हैं कि हम सर्वाइवल में हैं या हम अभी तक रिवाइवल में हैं। हम बारहा ये रिवाइवल कर चुके हैं, कभी नामालूम अफराद की सूरत में, कभी पंजाब नहीं जाऊँ की सूरत में, कभी maula jatt की सूरत में। तो हम बार बार अपने आप को रिवाइवल के दहाने तक लाते हैं और उसके बाद फिर हम कोशिश करते हैं कि देखिए हमारे पास बल्क में बहुत सी फिल्म होनी चाहिए। मेरा ये नाकिस राय मेरी ये है, ताकि एक अच्छी फिल्म के बाद हमारे पास कुछ और भी लगाने को हो, ताकि ऑडियंस का आना जाना लगा रहे सिनेमा तक। तो उसी के लिए हम सारे कोशां हैं और इंशाअल्लाह सुपर पंजाबी एक बहुत अहम फिल्म साबित होने जा रही है, क्योंकि ये मॉडर्न एज की जो है अपनी तर्ज की पहली पंजाबी फिल्म है। अब तक लॉलीवुड ने ऐसी पंजाबी फिल्म नहीं देखी जो कि नई जनरेशन को भी रिप्रेजेंट कर रही है, जो कि इंडियन पंजाब में जो हमारे बहन भाई हैं, सिख हैं, जितने भी पंजाबी बोलने वाले हैं, उन तक भी पैगाम पहुंचाएगी। और हमारे अपने लोगों की तो है ही फिर, क्योंकि उनके अपने आर्टिस्ट हैं इसमें, तो वो बहुत इंजॉय करने वाले हैं डेफिनेटली।
तो आप समझते हैं कि ये जो फिल्म है ये the legend of maula jatt के 200 करोड़ के बिजनेस को क्रॉस कर जाएगी?
सर गॉड नोस, ये तो देखिए ऑडियंस पे डिपेंड करता है और किस्मत पे डिपेंड करता है, लेकिन ये फिल्म इतनी अच्छी है, आ, इसमें इतना दम खम है, क्योंकि देखिए ये दो अलग फिल्म है, दो अलग जॉनरास हैं ये। आ, वो एक अलग जॉनरा की फिल्म थी, ये एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है। आ, हम लोगों को एंटरटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको हंसाने की कोशिश कर रहे हैं, और यही हमारा इरादा है और सरहद पार तक जाने का इरादा है हमारा। तो ख्वाहिशात तो बड़ी हैं और बड़ा सोचेंगे तो बड़ा जाएंगे ना, तो इंशाअल्लाह उम्मीद रखते हैं। देखिए हम एक फिल्म के बाद जब तक दूसरी फिल्म इतनी बड़ी नहीं आएगी तब तक हम कोशिश करते भी रहेंगे और हम ऑडियंस से भी यही चाहेंगे कि वो भी अपनी फिल्म इंडस्ट्री को देखें। हम हमें एक तो पहले भीख मांगना बंद करना चाहिए कि हम सपोर्ट, लेकिन हम आपको अपना ट्रेलर दिखाएंगे, आपको पसंद आए तो आप एक बार देखने ज़रूर आइएगा, अगर आपको पसंद आए तो उसके बाद आप फैसला कर लीजिएगा। उसके अच्छे नकाद भी आप ही हैं, आप ही हमारे सराहने वाले भी हैं, आप ही चाहने वाले भी हैं। तो अगर आपको पसंद आएगी तो हम सर आंखों पे अगली बार भी आपको एंटरटेन करेंगे, नहीं पसंद आएगी तो हम जो गलतियाँ होंगी उनको दोहराएंगे नहीं और उसे बेहतर करने की कोशिश करेंगे।
अच्छा मोहसिन, ये बताओ कि ये फिल्म जो है सुपर पंजाबी, ये इंटरनेशनल सिनेमा तक जाएगी?
जी बिल्कुल, हम इसी आ, सोच के साथ इसको बना रहे हैं कि हम इसको आ, हमारे जो सरहद पार भी, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि पंजाबी बहन भाई हैं, उन तक भी पहुंचाने की कोशिश करेंगे और ख्वाहिश भी यही है, प्रोड्यूसर साहिबान की भी यही ख्वाहिश है और हम इसी सोच के साथ इसको लेकर चल रहे हैं आगे। तो इंशाल्लाह ये डेफिनेटली इंटरनेशनल मार्केट में भी रिलीज़ होगी।
पंजाबी खूबसूरत बोल लेते हैं आप?
ਪੰਜਾਬੀ ਮੈਂ ਸੋਹਣੀ ਬੋਲ ਲੈਣਾ, ਤਦੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਾਸਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਸੇਵਕ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਵੈਬ ਸੀਰੀਜ਼ ਆਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਦਿਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਆ ਜਿਹੜੀ ਆ ਫਿਲਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਜ਼ਬਾਨ, ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਤੇ ਰਚੀ ਵਸੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ, ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। Thank you.
हमारे साथ मौजूद हैं इस फिल्म की हीरोइन saima baloch, इनसे भी पूछते हैं। The legend of maula jatt में आपने बड़ा खूबसूरत एक करैक्टर किया है और माशाल्लाह फिल्म जो है 200 करोड़ तक चली गई है। ये बताएं कि इस फिल्म में आप हीरोइन आ रही हैं, पंजाबी फिल्म है, रोमांटिक है, एक्शन है।
फिल्म पंजाबी में ही है, ठीक है, और ये मैं आपको फिल्म जाके देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि मैं पंजाबी बात कर भी रही हूँ कि नहीं कर रही, और अगर कर रही हूँ तो कैसी पंजाबी मैं बोल रही हूँ। Let's see, अभी I don't know.
नहीं, पंजाबी क्या पंजाबी आती नहीं है? पंजाबी तो आपने वहाँ पे भी कुछ मकालमे बोले थे।
मुझे आती तो नहीं है पंजाबी, बट uh, मुझे मेरे काम से इश्क है।
लेकिन आपको डांस तो बड़ा खूबसूरत आता है, आपने बड़ा खूबसूरत the legend of maula jatt में डांस किया है और मेरा ख्याल है कि वो ऐसा एक करैक्टर था आपका कि उस फिल्म को हिट कराने में आपके करैक्टर का बड़ा किरदार था।
हाँ, मेरा जो जितना काम था उस हिसाब से तो 200 करोड़ बनने थे। <laughs>
सुपर पंजाबी ये आपके the legend of maula jatt के बिजनेस को क्रॉस कर जाएगी?
ये ऑडियंस और पब्लिक डिसाइड करेगी जब मूवी आएगी तो, जैसे रज्जो को बहुत पसंद किया गया।
अच्छा ये बताएं कि ये फिल्म जो है सुपर पंजाबी सिनेमा इंडस्ट्री की रिवाइवल सर्वाइवल में कितना किरदार अदा करेगी?
कि जब फिल्म रिलीज़ होगी, एडिट होके फाइनल मेरे सामने आएगी तो that I can say something, अभी I really don't know.
Qadeer Khan model भी हैं और एक्टर भी हैं, इनसे पूछते हैं क्या कहेंगे इस फिल्म में क्या करैक्टर है आपका?
शजर भाई, मेरा इस फिल्म में mohsin abbas जो हमारे मेन लीड हीरो हैं, उनके दोस्त का करेक्टर है जो थ्रू आउट है, और उनके साथ आज एक गाना था जो फिल्माया गया, उसमें आपने देखा है कि एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का करेक्टर मुझे जिस तरीके से यूटिलाइज़ किया गया, एक चुलबुला और शरारती सा दोस्त है और उसके साथ आगे फर्दर फिल्म में मुख्तलिफ़ जगहों पे जहाँ जहाँ भी उसको बैक चाहिए होती है वहाँ पे मैं उसके साथ हूँ। वो मेरे दोस्त का करेक्टर है मेरा उसमें। और इस फिल्म की ख़ास बात यह है कि कराची और पंजाब से सारी कास्ट को इकट्ठा करके एक खूबसूरत सा गुलदस्ता सजाया गया है इस फिल्म की सूरत में। जिस तरह आपने देखा है कि लेजेंड ऑफ मौला जट्ट, टिच बटन अभी ज़रार लगी है, और हमारी ये फिल्म जिसका नाम है सुपर पंजाबी, जिसमें इफ्तिखार ठाकुर साहब हैं, सलीम अलबेला साहब हैं, उसके बाद saima baloch जी हैं, mohsin abbas भाई हैं, मैं हूँ, और बहुत सी अच्छी कास्ट इसमें काम कर रही है। मुझे उम्मीद है कि ये फिल्म हिट होगी। पंजाब की फिल्म इंडस्ट्री रिवाइवल की तरफ आ रही है।
हमारे साथ मौजूद हैं जी Super Punjabi Film के प्रोड्यूसर सफदर मलिक साहब और इस फिल्म के प्रोड्यूसर इनके साथ हैं इफ्तिखार ठाकुर। सफदर मलिक साहब, ये बताएं कि Super Punjabi Film आपने बेशुमार फिल्में बनाई हैं, बड़ी सुपर हुई हैं, तो इस पंजाबी फिल्म का बनाने का ख्याल कैसे आया, रोमांटिक फिल्म, एक्शन फिल्म?
मुल्की हालात, हर बंदा अंडर टेंशन है, तो हम दोनों ने ये प्रोग्राम बनाया कि क्यों ना हम एक कॉमेडी फिल्म बनाएं जो कि इंटरनेशनली हम लेवल पे बना रहे हैं, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इसका अच्छा रिज़ल्ट होगा।
सफदर साहब ये बताएं कि सैयद नूर जो हैं आपके फेवरेट डायरेक्टर थे, तो क्या ऐसा हुआ कि आपने उनको छोड़ के एक नया डायरेक्टर लिया है?
मैंने काफ़ी तजर्बा कर लिया उनके साथ काम करने का, माशाल्लाह वो बड़े लीजेंड हैं, तजर्बाकार हैं, लेकिन मेरा मेरा ख्याल है मेरे सितारे उनके साथ नहीं मिले, इस वजह से मैंने ड्रॉबैक कर लिया है। मुझे काम कर देख के भी बड़ी खुशी हुई है कि बड़े ये लोग डिसिप्लिन, टाइमली, हर चीज़ जो है ना, अगर सुबह चार साढ़े चार बजे कॉल दिया, अर्ली मॉर्निंग साढ़े पाँच सेट पे हैं ना, कि ये नहीं हो रहा कि जी भी वो इंतज़ार कर रहे हैं फ़लाँ एक्टर आएगा तो फिर तीन बजे साहब आ रहे हैं, तो शाम को पाँच बजे शाम पड़ गई, क्या काम होना था।
दी बाजरे दी राखी भी लास्ट फिल्म आपने सैयद नूर के साथ बड़े शौक़ से बनाई थी सफदर साहब, तो क्या उसमें बहुत ज़्यादा लॉस हुआ है जिसकी वजह से आप उनसे डिसहार्ट हो गए?
जी हाँ सर जी, टोटल लॉस हुआ है, बहुत ज़्यादा, तो मैं, मैंने कुछ कह नहीं सकता, टोटल लॉस था।
टोटल लॉस कितने का हुआ?
वो तकरीबन सात करोड़ का था, जिसमें मेरे फ्लैक्स के पैसे भी पूरे नहीं हुए। तो साहब को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो उन्होंने ठीक है अपनी मजदूरी ली है और फ़ारग हैं, और कोई ऐसी बात नहीं उनके ज़हन में, कोई हमदर्दी नहीं, कोई प्यार नहीं, वो सब ख़त्म है। ये लोग जो है ना इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए नहीं सोच रहे, वो अपने घर के लिए सोचते हैं कि हमारे घर में बेहतरी होनी चाहिए।
पाकिस्तानी सिनेमा में रिलीज़ होगी सुपर पंजाबी के इंटरनेशनल सिनेमा में जाएगी।
इंटरनेशनली हमने सारा अरेंजमेंट कर लिया है। ठाकुर साहब चूँकि वहाँ पे काम कर रहे हैं, चार पांच इंडियन फिल्मों के साथ, सिखों के साथ कर रहे हैं, और ये मैंने म्यूज़िक भी वहाँ से लंदन से लेके आए हैं। हाँ, ये पाकिस्तानी किसी म्यूज़िक डायरेक्टर का काम नहीं है।
जी आपने देखा कि Super Punjabi Film की हीरोइन saima baloch, mohsin abbas जो इस फिल्म के हीरो हैं, उन्होंने कहा कि ये बड़ी लाइट सी कॉमेडी सी फिल्म बनाई है और इस फिल्म को जो अवाम शायकीन सिनेमा हैं वो देख के बड़ा इंजॉय करेंगे। अब अपने मेज़बान शहीदुद्दीन को इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।